To channel. हम बात करने वाले हैं Radhika Jeweltech के बारे में। Radhika Jeweltech के करेंटली हम डेली चार्ट पर हैं और करेंटली हम अगर देखें अभी मैंने लास्ट वीडियोस पर आपको शेयर किया हुआ है, एक अच्छा ब्रेकआउट इसने यहाँ पर दिया है जो कि करीब 135 के आसपास का लेवल है। फर्स्ट ब्रेकआउट करीब इसने एटी रुपीज़ समथिंग दिया था। यहाँ से अगर आप देखोगे तो अभी ऑलरेडी डबल के आसपास है, एटी रुपीज़ से करीब इसने हाई लगाया है 157 के आसपास। और इसका अगर आप देखोगे प्रीवियस मोमेंटम तो इसके पहले जब लिस्ट हुआ था तो लिस्टिंग के बाद से कोई बहुत ज़्यादा मोमेंटम इसने नहीं दिया था। Thirty five rupees something list हुआ, करीब करीब एक साल तक इस एक ही लेवल पर ट्रेड किया अगस्त से लेकर। अगर आप 2023 अक्टूबर तक भी देखोगे तो इसी लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा था। वहाँ से एक मोमेंटम आया तो एक साल के अंदर छः महीने के अंदर ऑलमोस्ट डबल रिटर्न दिया और फिर एक करेक्शन के बाद अभी अगर आप देखते हो तो करीब दो गुने से ज़्यादा ये ऑलरेडी अभी हो चुका है लास्ट छः महीने में। करंट लेवल पर देखें, मैंने आपको सेम चीज़ एक्सप्लेन किया था कि यहाँ पर 160 के समथिंग एक रेजिस्टेंस निकल कर आता है, तो ये लेवल एक रेजिस्टेंस बन सकता है और इसको अगर क्रॉस कर जाएगा डायरेक्टली तो हम करीब 200 के लेवल तक जा सकते हैं। फिलहाल जो सेलिंग आया है तो डेढ़ परसेंट का सेलिंग है, कोई बहुत ज़्यादा सेलिंग नहीं है, लेकिन हाँ गैप अप हुआ था। गैप अप से अगर आप पूरा मोमेंटम देखोगे तो ठीक ठाक सेलिंग है, करीब करीब छः परसेंट सात परसेंट का सेलिंग इसमें आया है। तो क्या यहाँ पर स्टॉक पूरा फॉल कर जाएगा, क्या मोमेंटम बन सकता है? तो देखिए पूरा सेलिंग आ जाएगा, इसका चांसेस थोड़ा सा कम लगता है मुझे। हो सकता है आपको आने वाले एक से दो दिन में फिर ये रिवर्स करता हुआ दिखे, या हो सकता है एक और नेगेटिव कैंडल आपको दिखे और फिर यहाँ से रिवर्स कर जाए। अगर आपको बाइंग करना है तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर सेफ ट्रेडर्स के लिए पहले सेफ ट्रेडर का बाइंग यहाँ पर नहीं बनता है, ठीक है। तो अगर आप सेफ ट्रेडिंग करते हैं तो ये स्टॉक आपके लिए नहीं है। एनालिसिस कर सकते हो, वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ट्रेड मत करिएगा। रिस्की ट्रेडर्स के लिए है, रिस्की ट्रेडर अगर चाहे यहाँ पर तो करंट लेवल से अगर यहाँ पर करेक्शन आता है, यहाँ से एक बाउंस मिलता है या 120 के लेवल से एक बाउंस मिलता है, दोनों ही बाउंस पर बाइंग बनाया जा सकता है अगर ब्रेक यहाँ पर अगर आपको सेलिंग देखने के लिए मिलता है। अगर सेलिंग नहीं आती है तो करंट लेवल पर यहाँ पर जो 160 का रेंज है, जैसे अभी यहाँ पर रेजिस्टेंस बना रहा है, तो एक दो दिन अगर और वेट करके फिर ब्रेकआउट दे रहा है तो ब्रेकआउट बाइंग के साथ भी प्लान कर सकते हो, छः से सात परसेंट का रिस्क रख के, और then हम इसको कंटिन्यू कर सकते हैं बाइंग के लिए। तो करीब 180 200 तक का टारगेट मिनिमम प्लान करके चल सकते हैं। स्टॉक अभी भी बाइंग में है, लेकिन एक बात याद रखिएगा, जो सेफ ट्रेडर्स हैं यहाँ पर मोमेंटम ऑलरेडी हो चुका है, तो गलती से भी बाइंग के लिए मत प्लान करिएगा क्योंकि रिस्क बहुत ज़्यादा होने वाला है। हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा का मोमेंटम ऑलरेडी दे चुका है। जब भी करेक्शन करना स्टार्ट करेगा तो करेक्शन थोड़ा सा बड़ा हो सकता है और शार्प हो सकता है। दो दो सौ परसेंट के आसपास का भी रिटर्न हो चुका है। वन सिक्सटी के ऊपर अगर आप जाओगे वन सेवेंटी के आसपास के लेवल पर तो करीब टू हंड्रेड परसेंट का रिटर्न पूरा हो जाएगा, ठीक है। तो एक चांस है अभी कि ये 160 क्रॉस कर सकता है और 160 क्रॉस करेगा तो 170, 180 के लेवल तक भी ये जा सकता है। तो जो रिस्की ट्रेडर है वो डेफिनेटली यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। सेफ ट्रेडर्स वेट करिए, आने वाले टाइम में अगर करेक्शन मिलता है तो फिर हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल्स के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर मैसेज कर सकते हैं, या कोई भी बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है। तो अगर आप कुछ भी रियल मनी के साथ बाइंग या सेलिंग प्लान कर रहे हैं तो अपनी एनालिसिस जरूर करें। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.